आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि kasuri methi घर पर आसानी से कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मेथी के पत्तों को अलग कर लेना है, अच्छे से दो से तीन बार धो लेना है। अब इसे छन्नी में रख लेंगे ताकि इसका पानी पूरा निकल जाए। आप देख सकते हैं। अब इसे हम सुखा लेंगे। एक कॉटन के कपड़ा या कॉटन का चुन्नी ले लें बड़ा सा, इसे हम धूप में सुखा लें। अगर आप धूप में ना सुखाना चाहें तो पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। ये देखिए, मैंने धूप में सुखाया था और बहुत ही अच्छी kasuri methi बनकर तैयार हुई है। दो से तीन दिन लगे हैं इसे सूखने में। तो आप लोग भी kasuri methi बना सकते हैं। यदि हाथ से ही इसको जब हम प्रेस करेंगे ना टूट जाएगा। चाहे तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं या इसे एक बार मिक्सी में ग्राइंड कर लें दरदरा। ये देखिए, दो से तीन दिन में kasuri methi अच्छे से सूख चुकी है। आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। पंखे के नीचे सुखाने से इसका कलर चेंज नहीं होगा, लेकिन मैंने इसे धूप में सुखाया है क्योंकि धूप में सुखाने से ना मेथी, kasuri methi ख़राब नहीं होती है, काफ़ी दिनों तक चलेगा। आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं महीनों भर, और जब भी आप, आप सब्जी या दाल बनाएं तो उसमें डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बार ज़रूर बनाएं kasuri methi. दोस्तों, आपको kasuri methi बनाना पसंद आया है तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।